आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, welcome to Doubtnut. Our question is quantity first. Overall profit percentage if the cost price of two shirts are equal. One shirt is sold for 20% profit and the other is sold for 10% loss, and quantity second is profit percentage while made in selling each meter if the profit made in selling 20 meter of a cloth equals the cost price of 5 meter of that cloth. चार ऑप्शंस गिवन है और इस क्वेश्चन को करते हैं हम लोग सॉल्व। सबसे पहले यहाँ पर हम निकालते हैं क्वांटिटी फर्स्ट। अपनी क्वांटिटी फर्स्ट में बोला गया है कि दो आर्टिकल हैं, इनके कॉस्ट प्राइस सेम है, दो शर्ट्स की कॉस्ट प्राइस सेम है और एक को बेचा हमने 20% के प्रॉफिट पर, दूसरे पर हमें लॉस हो रहा है, लॉस हो रहा है 10% का। अब हमें बताना है ओवरऑल प्रॉफिट कितना होगा। ओवरऑल प्रॉफिट परसेंटेज के लिए यहाँ पर सीपी सेम है, सेम सीपी, जब सीपी सेम होता है तो ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस, ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस, यहाँ पर प्रॉफिट होगा क्योंकि प्रॉफिट परसेंटेज ज़्यादा है। ओवरऑल प्रॉफिट परसेंटेज आ जाएगा हमारा, प्रॉफिट 20 का है तो 20 और लॉस 10 का है तो इसमें से 10 माइनस करेंगे, डिवाइड बाई दो आर्टिकल हैं, दो से डिवाइड कर देंगे, यहाँ पर 20 माइनस 10, 10 अपॉन 2, 5। यहाँ से ये वैल्यू मिलेगी हमें परसेंटेज में, प्रॉफिट परसेंटेज है 5%। अब हम आते हैं क्वांटिटी 2 पर। क्वांटिटी सेकंड, क्वांटिटी सेकंड में बताया गया है कि जब हम 20 मीटर क्लॉथ सेल करते हैं तो हमें 5 मीटर क्लॉथ की सीपी का प्रॉफिट होता है। तो हमने सीपी क्लॉथ की मान ली, सीपी मान ली 1 रुपीज़ पर मीटर। अब हमने यहाँ पर सेल किया है 20 मीटर, तो यहाँ से हम पहले तो कॉस्ट प्राइस निकालेंगे, cost price of 20 metre cloth. 20 metre cloth की कॉस्ट प्राइस यहाँ से आ जाएगी 20 रुपीज़ और इस पर हो रहा है प्रॉफिट, प्रॉफिट हो रहा है प्रॉफिट 5 मीटर ऑफ क्लॉथ की सीपी, तो 5 रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ। हमें निकालना है यहाँ पर प्रॉफिट परसेंटेज। प्रॉफिट परसेंटेज बराबर हो जाएगा profit upon cost price multiply by 100, यहाँ से परसेंटेज आएगा। इसको सॉल्व करेंगे, प्रॉफिट परसेंटेज आ जाएगा 25%। तो क्वांटिटी 1 की वैल्यू 5%, क्वांटिटी 2 की वैल्यू 25%। यहाँ से रिजल्ट आएगा quantity 1 is less than quantity 2। अब मैच कर लेते हैं अपने ऑप्शंस।
So option number B, quantity 1 is less than quantity 2 will be the right answer. Okay, thank you so much guys, मिलते हैं अब नए सवाल के साथ।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।